वीडियो में आप जानेंगे कि हार्ड डिस्क का नाम आप कैसे बदल सकते हैं। हार्ड डिस्क की जो ड्राइव होती है उसका नाम आप कैसे चेंज कर सकते हैं। कोई भी नाम हो आप उसको अपने नाम से रीनेम कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे वही हमने इस वीडियो में बताया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
पीसी पे राइट क्लिक करके मैनेज के बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको नीचे डिस्क मैनेजमेंट के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा और जिस भी ड्राइव का आपको नाम बदलना है, जैसे कि आपको आगे दिखाई दे रहा है एम वाले पे, तो एम का नाम हमको चेंज करना है। तो नाम चेंज करने के लिए नीचे कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। इसमें से आपको ये चेंज ड्राइव लेटर पथ इसके बटन पे क्लिक करना है आपको। यहाँ से आपको ओके के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बीच में एक ऑप्शन मिल रहा है चेंज का। चेंज पे क्लिक करेंगे और इधर साइड एम बना है तो एम को हमें डी करना है, लेकिन हम यहाँ से ओके नहीं करेंगे। पहले हम आपको दिखा देते हैं कि इसका नाम एम है। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे देखिए सी है, एक का नाम एम है, तो एम वाले नाम को हमें डी करना है। यहाँ से हम ओके करेंगे और उसके बाद एक बार और ओके करेंगे। ये दोनों डायलॉग बॉक्स को ओके कर देंगे यहाँ से एस करके। उसके बाद हमारा नाम जो है वो चेंज हो जाएगा। अब हम इसको कट करेंगे और कट करने के बाद देखिए हमारा नाम एम था यहाँ पे और सी था, तो सी वाला जो कहते है, उसके बाद आगे जो एम था वो डी में कन्वर्ट हो चुका है।